आज की तारीख में ठगी करने के नए नए तरीके देखने को मिल रहे हैं। कभी फर्जी बैंक अधिकारी बनकर कॉल के माध्यम से तो कभी लॉटरी लगने के नाम पर ठगी की जा रही है। बीते दिनों हिमाचल प्रदेश के जिला सिरमौर के पांवटा साहिब में कई ऐसे मामले भी सामने आए, जहां लॉटरी के नाम पर डाक के माध्यम से बैंक डिटेल मांगी गई। अब एक नया तरीका इन जालसाजों ने शुरू किया है। दरअसल जिला सोलन में तकरीबन पाँच ऐसे मामले सामने आ चुके हैं, जहां गर्भवती महिलाओं से कॉल के माध्यम से बैंक डिटेल और आधार कार्ड का नंबर मांगा जाता है। कॉल करने वाली कोई महिला होती है जो खुद को आंगनवाड़ी कार्यकर्ता बताती है। इतना ही नहीं, कॉल के माध्यम से मोबाइल में भेजे गए ओटीपी को भी मांगा जाता है। इन ठगों के पास गर्भवती महिलाओं की पूरी जानकारी होती है। कॉल करने वाली ठग महिला कहती है कि आप अपनी बैंक डिटेल, ओटीपी और आधार कार्ड हमसे साझा करें, जिसके बाद उन्हें सरकारी योजनाओं का लाभ देने का लालच दिया जाता है। PAHAD PRIME का मकसद है कि इस खबर के माध्यम से आप लोग अपने आसपास और रिश्तेदारों को ठगी का शिकार होने से पहले ही सूचित कर दें, ताकि आपकी मेहनत की कमाई इन ठगों की कमाई न बन जाए। आपको बता दें कि आज की तारीख में ठगी इतनी आसान हो चुकी है कि अगर आपके मोबाइल पर भेजे गए ओटीपी को आपने किसी अनजान के साथ शेयर कर दिया तो आप ये मान कर चलें कि आपका पूरा फ़ोन हैक हो सकता है। जागरूक बनें, किसी भी बहकावे में ना आएं। ऐसा कोई भी मामला अगर आपकी नज़र में हो तो तुरंत पुलिस स्टेशन से संपर्क करें।